ओम नमः शिवाय। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube channel पर। आज मैं आपको ऐसी राशियों के बारे में बता रहा हूँ जिनके ऊपर भगवान शिव सदा प्रसन्न रहते हैं और सदा ही उनकी मनोकामना पूरी करते हैं। दोस्तों, ऐसी राशियां जो बहुत ही भाग्यशाली हैं और भगवान शिव सदा ही उनकी रक्षा करते हैं। भगवान शिव की कृपा जिसके ऊपर हो जाए, सारे कार्य आसानी से सिद्ध हो जाते हैं। आज मैं आपको कुछ उपाय भी बता रहा हूँ कि इन उपायों को करने से इंसान को बड़ा लाभ मिलता है और जीवन की हर इच्छा, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इंसान तरक्की पर तरक्की करता है, इंसान के घर में भरपूर धन्य धान्य रहता है, सदा ही उसकी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी होती हैं। लेकिन पांच कार्य जो लोग करते हैं, भगवान शिव उन्हीं के ऊपर प्रसन्न होते हैं। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। राशि कोई भी हो, लेकिन जो लोग पांच कार्य प्रतिदिन करते हैं उनके ऊपर भगवान शिव की सदा कृपा रहती है और उनको पुत्र और धन की प्राप्ति होती है। भगवान भोलेनाथ बड़े ही दयालु हैं, लेकिन शास्त्रों के हिसाब से जो कोई भी यह पांच कार्य करता है, सभी देवताओं की कृपा उसके ऊपर बनी रहती है। जो व्यक्ति, इंसान सदा भगवान की भक्ति में लगा रहता है, प्रतिदिन दस मिनट भगवान की भक्ति के लिए निकालता है, भगवान शिव की भक्ति करता है, चाहे किसी भी रूप में करता हो, भगवान शिव की कृपा सदा उसके ऊपर बनी रहती है। जैसे कर्क राशि है, कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा हैं और चंद्रमा सदा ही भगवान शिव की भक्ति में लगे रहते हैं। चंद्रमा सदा ही भगवान शिव के साथ रहते हैं, इसलिए कर्क राशि वालों के ऊपर विशेष रूप से भगवान की कृपा होती है। नंबर दो, जो व्यक्ति प्रतिदिन किसी असहाय की सहायता करता है, प्रतिदिन करे या हफ्ते में करे, कोई असहाय व्यक्ति है या किसी की कुंवारी कन्या है उसकी शादी में सहयोग करता है, या किसी बुजुर्ग की सेवा करता है, किसी अनाथालय में सेवा करता है, दान देता है, जितने लोग भोजन करते हैं उतनी दुआएं उसको मिलती हैं, तो भगवान शिव सदा उसके ऊपर प्रसन्न रहते हैं।
मेष राशि वालों का भाग्य सदा ही उच्च रहता है, भगवान शिव की कृपा रहती है। लेकिन यह पांच कार्य बारह राशि वालों को करने चाहिए। अगर बारह राशि वाले यह पांच कार्य करते हैं तो भगवान शिव सदा उनके ऊपर प्रसन्न रहेंगे। जो लोग भूखों को भोजन कराते हैं, गरीबों को वस्त्र दान करते हैं, उनकी दुआएं लेते हैं, कहते हैं कि दुआ में वरदान से भी ज़्यादा शक्ति होती है, तो इंसान के सारे कार्य सिद्ध हो जाते हैं। प्रत्येक इंसान को यह कार्य जरूर करना चाहिए, जितना हो सके उतना भगवान की सेवा और गरीबों की सहायता जरूर करनी चाहिए। नंबर तीन, जो लोग अपने माँ बाप की सेवा करते हैं, जो व्यक्ति बुजुर्गों की माँ बाप की सेवा करते हैं, माता पिता का आशीर्वाद उनको प्राप्त होता है, वह राशि पर सदा ही भगवान शिव की कृपा रहती है। वह राशि वाले सदा ही धन धान्य से, पुत्र पौत्रों से संपन्न रहते हैं। इस चीज़ बात से विशेष ध्यान रखें कि अपने माँ बाप की, किसी बुजुर्ग की आज्ञा का अलम भंग ना करें, किसी की आज्ञा को अनदेखा ना करें। जो भी आपके बुजुर्ग हैं या माता पिता हैं, जो भी वो कह रहे हैं, आप उनकी आज्ञा का पालन कीजिए और उनकी सेवा कीजिए। माँ बाप पहले भगवान होते हैं इंसान के, और भगवान भी प्रसन्न होते हैं जो लोग माँ बाप की सेवा करते हैं या बुजुर्गों की सेवा करते हैं। ऐसे असहाय बुजुर्ग जिनके बच्चे उनकी देखभाल नहीं करते, उनकी सेवा करने का बड़ा पुण्य प्राप्त होता है। ऐसे व्यक्ति पर सदा ही माता लक्ष्मी मेहरबान रहती है, कभी किसी प्रकार का दुख नहीं आता और घर में सदा ही कुबेर का वास रहता है, माता लक्ष्मी का वास रहता है। इसलिए विशेष रूप से इन बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है कि कभी भी किसी बुजुर्ग का अपमान ना करें, और अगर किसी बुजुर्ग की दुआ आपको मिल जाती है, उनका आशीर्वाद आपको मिल जाता है, तो देखना घर में आपके में कभी कोई संकट नहीं आएगा। और अगर आप किसी की दुआ ले बददुआ लेते हैं तो दोस्तों आप कितना भी अच्छा कार्य करें, चाहे कितना भी पैसा कमाए, वह नष्ट हो जाता है और भगवान भी प्रसन्न नहीं रहते। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। एकनाथ महाराज थे, एकनाथ महाराज कावड़ लेने गए, तो वह कावड़ ला रहे थे। रास्ते में क्या देखते हैं कि एक गधा, गर्मियों का मौसम था तो प्यास से तड़प रहा था।
एकनाथ महाराज ने वह जो गंगा जल लेकर के आए थे, वह गंगा जल का पानी उस गधे को पिला दिया। सभी लोग देख रहे थे, उनके जो साधु संत सगे थे, उन्होंने कहा कि महाराज ये क्या किया आपने, ये तो घोर पाप कर दिया आपने, भगवान शिव को रुष्ट कर दिया। अब भगवान शिव अप्रसन्न होकर के तुम्हारे ऊपर क्रोध करेंगे। एकनाथ महाराज कहते हैं कि भगवान क्रोध नहीं होंगे, बल्कि भगवान प्रसन्न होंगे, क्योंकि जो जीव की रक्षा करता है, जो दूसरों की सहायता करता है, दया करता है, दया भाव रखता है, भगवान उससे सदा ही प्रसन्न रहते हैं। उसी समय भगवान शिव ने प्रसन्न होकर के, प्रकट होकर के एकनाथ महाराज को आशीर्वाद दिया था। तो इसलिए भगवान के प्रति श्रद्धा भाव और भक्ति रखिए, लेकिन कर्म भी अच्छे कीजिए। नंबर चार, जो लोग पितरों के नाम से, देवों के नाम से और गौ के नाम से प्रतिदिन अपने घर से कुछ ना कुछ निकालते हैं, अपने हाथ से निकालते हैं, उनके ऊपर देव पितृ सदा ही प्रसन्न रहते हैं। इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखें कि प्रतिदिन कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत पितरों के नाम से जरूर निकालना चाहिए। जो लोग पितरों के नाम से अन्न दान करते हैं, सफ़ेद वस्तु का दान करते हैं, पितृ सदा ही उनके ऊपर प्रसन्न रहते हैं। और जो लोग अग्नि के लिए निकालते हैं, देवों के निमित्त निकालते हैं, भगवान की कृपा सदा ही उनके ऊपर बनी रहती है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि इंसान के ऊपर पितृ ऋण होता है। जब तक उस ऋण की पूर्ति नहीं होती, इंसान की मुक्ति नहीं होती है। चाहे वो कितना भी धन दौलत कमा ले, लेकिन पितृ ऋण की पूर्ति करना अति आवश्यक है। इसलिए प्रत्येक मावस की मावस पितरों के नाम से निकालना चाहिए और प्रतिदिन गौ माता के लिए प्रतिदिन अग्नि में थोड़ा सा अन्न जरूर डालना चाहिए। ऐसा करने से भगवान शिव सदा ही प्रसन्न रहते हैं और इंसान की सारी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। अगर आप इस बात का ध्यान रखते हैं तो जीवन में कभी किसी प्रकार का कष्ट नहीं आएगा और हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। नंबर पाँच, दोस्तों इस बात का आप विशेष ध्यान रखें कि सुबह उठते ही सर्वप्रथम आपको भगवान को प्रणाम करना चाहिए, भगवान को धन्यवाद देना चाहिए। उसके बाद में थोड़ा सा सतना जल लेकर के पक्षियों को डालना चाहिए और थोड़ा सा आटा प्रतिदिन चींटियों को डालना चाहिए। ऐसा करने से आपके दोषों की निवृत्ति होती है। जो भी आपके ऊपर अशुभ दोष हों, अशुभ परेशानियां हों, वो दूर होती है, संकट टलते हैं और भगवान शिव सदा ही प्रसन्न रहते हैं। प्रतिदिन सबसे पहले उठ करके भगवान को प्रणाम करें, उनको धन्यवाद करें कि उन्होंने आपका दिन बीता हुआ दिन बहुत ही अच्छा निकाला और जो दिन की शुरुआत हो रही है, भगवान वह दिन पूरा अच्छा निकालें। ऐसा प्रतिदिन भगवान को धन्यवाद देना चाहिए कि प्रभु आपकी हमारे ऊपर बड़ी कृपा है, हम आपकी आज्ञा से कार्य करते हैं, आप अपनी कृपा हमारे ऊपर ऐसी बनाए रखें। प्रतिदिन भगवान का स्मरण करने से, भगवान को धन्यवाद देने से इंसान के ऊपर कभी कोई परेशानी संकट नहीं आता। इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। अगर दोस्तों आप इन पांच चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो भगवान शिव सदा ही आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनाए रखेंगे। और प्रतिदिन भगवान के शिव जी का, भगवान का ध्यान रखें और शिवलिंग पर गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए। तो ये थी पांच बातें। आने वाले वीडियो में आपको प्रत्येक प्रकार की जानकारी मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। ओम नमः शिवाय।